राजधानी पटना से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जिसमें एक मासूम बच्चे का श्रव नीजी स्कूल के कमरे के गटर के अंदर से श्रव को परीजनों की निशान देही पर बरामद हुआ है जी हाँ मामला पटना के दिखा थाना छेतर एलाके में इस्थित नीजी स्कूल का बताया जो रहा है जहां गुरुवार की सुबा बच्चा स्कूल पढ़ने गया और छुट्टी के बाद घर वापस नहीं पहुचा जिसके बाद परीजनों ने बच्चे की खोजबीन शुरू परीजनों ने बच्चे की तलाश में स्कूल गए जहां नीजी स्कूल प्रबंधन द्वारा बच्चे के स्कूल से घर जाने की बात कही गई परीजनों की माने तो बच्चे की तलाश में परीजन स्कूल की खाक चानते रहे मताये जो रहा है कि बच्चे की तलाश में परी जनों ने स्कूल परी सर्में एक कमरे के गटर को खोला, जिसमें बंद गटर के अंदर तीन साल के मासूम बच्चे का शव पाया, जिसके बाद इलाके में हड़कम्प मच गया परीजनों द्वारा खोजबीन में मासूम के गटर में पड़े शव के मिलने पर जहाँ एक और जम कर बबाल काटा तो वहीं आनन फानन में घहटना की जौनकारी दिघा थाना की पुलिस को दी गई पुलिस ने मौके पर पहुट शव को अपने कबजे में लेकर पोसमाटम के लिए भेज दिया और मामले की परताल में जुट गई है इधर आक्रोशित स्थानिय लोगों और परीजनों ने सडक पर आग जनी कर बबाल काटा मासूम के हत्या का मामला दर्ज कर हत्यारों की गिरफतारी की मांग की गई है फिलाल पुलिस मामले में लोगों को समझाने की प्रयास में जुटी है लोगों की बच्चे आपका घर चला गया लेकिन घर तो आया नहीं था तो फिल प्रसाशन में हम लोगों की एक कोज बीन शुरू हुआ तो रात के ढाई बजे, इस स्कूल के चेमबर में बच्चा का सव धघा हुआ है इस कूल के चेमबर में? हाँ इस कूल के चेमबर में स्थी टिवी में हुलागा था से टिवी में चैमबर जैसे वो जो ज़ो घटर होता है ना उस दे डाला गया है एक क्लास्रूम में गटर टाइप का चेमबर था उसंने धखा हुआ था बच्चा का शुम्ट क्या लगा आको इतमें बच्चा के हत्या की गई है यह बच्चा चेमबर में घड़ गिया है प्रवारी के लगवाई तो हत्या ही है क्योंकि छीपाया जा रहा है ना पच्छा बाड़ा बजे से लापता था इसकूल में हम लोग को पाच बजे इंपोर्मेशन दिया गया जब धकन लगा हुआ है दकन लगा हुआ था अपने से जा कड़कर धकन तो नहीं न लगा है करके गटर में डाल करके डकन बंद किया हुआ था जादा बड़ा बच्चा को गुम्राह किया गया है कि बच्चा आपका घर चला गया लेकि बच्चा जब वापस नहीं आ है तो हम लोग पूरे फैमली जो है कि बच्चा को खुज भीन किया स्कूल प्रांगर में जाकर कि इनको आरी लिया आपको वहां का जो स्कूल इंचार्ज था वो बार बार कर रहा है कि बच्चा आपका चला गया पर सासन को भी सुचित किया गया पर सासन लोग भी आए फोटेज में देखा गया ते एक बार कमड़ा में बच्चा नजर आ र लेकिन हम लोग पूरे फेमनी को बोले थे कि स्पूल को रात भर घेर करके रखना है हटना नहीं है यहां से पर सासन भी वहां थे सामरे सीनियर डबलेपन पुलिस अफिसर भी आये थे वह भी जाकर को है इनकवारी किये हैं वह भी फूटेज देखे हैं फूटेज में कर देखने दिजे आखिर कहां से कैसे क्या है तो चारों तरब से भूब करके देखा तो वहां एक चेम्बर बना हो चेम्बर है जो कि इससे देखने से पता नहीं चलता है लेकिन लास्च में चेम्बर ठका हुआ सिलाप उसके उपर लकरी रखा हुआ तक था जब उसको तो यही घटना है तो यह तो साजी से किया पूरा मडर की घटना है बच्चा को ढखन चेमबर में डाल करके उपर से ढखन रखा हुआ तीन साल का एक मासूम बच्चा जो है कि अब बार बार हम लोगे कि यहां क्या यहां किया करहें मेटर ही है तब दीघाज्टीया य्लाजव इसकूल परसाचन क्या कुर्छ अधमिला क्या कुछ तरु हो रहा है। पर शुचित कीजे परसासन को बुलाइए लाकि उसको गटर में डाल करके आप घुम्राह करके आपका बच्चा चला गया इसका मतलब सुबह से आप बच्चा को डाल करके रखे हुआ इसमें आपको पता है इतने बच्चा का चुटी जब वहा बच्चा को बच्चा को लेकर के आता था जब बच्चा जो है कि छुटी में तीन बच्चा गहर आया एक बच्चा नहीं आया हम लोग को कहा है तो मालूम पड़ा कि नहीं वो नहीं आया बच्चा चोटा बच्चा उससे भी क्या बताएगा जब वहां हम लोग गए तो पूछे तो कर वहां से कहा गया है इसम्चालर से की बच्चा चला गया आपका रात रात तक हम लोग पूछ रहे हैं कि बच्चा बताओ आखिर बात क्या है लेकि वो बार-बार करा है कि यहाँ बच्चा आपका नहीं है उसके वाइप भी थी वो अपने था सब उसका बच्चा भी तो सब बोलाए कि यहाँ आपका बच्चा नहीं है लास्ट में बच्चा हम अपने जितने पदर अलब पदरिकारी लोग हैं उन्हों से मुचित मांग करते हैं कि इसको सच जखर करवाइश किया जाए सदा दिया जाए जो अभी हम दो यहां खड़े हैं इसी स्कूल में कल एक बच्चे का जो है अपरित होने का जो सुचना दिगा थाना को प्राप्त हुआ था तो दिगा थाना तोहित करवाई करी थी यहां पे स्टार्ट हुआ हम लोग का इन्वेस्टिकेशन और हमने जो है टेकनिकल सारे इतन कर पा रहे था तो पता चला कि सीसी टीवी से ऐसा देखा गया कि बच्चा जो है एक तरफ जा रहा था स्कूल के अंदर के प्रिमैसेस में ही और वापस उधर से आता वह नहीं दिख रहा था और इस पूरे घटना के दौरान जो है स्कूल के जो है कुछ मैनेजमेंट की टी स्पेस बना हुआ है फ्लोर की नीचे उसमें जो है रखा गया था तो उसको बोड़ी को वहां निकलवाया गया पुलिस के द्वारा जो है और थोड़ी बहुत जो है पुलिस और प्रसाशन की मदद से जो है तोरफ और करने से बचाया गया था स्कूल को और उसके बाद जो कर जला कि दो और जगह पर जो है रोपर जो है इन्हों ने लोकल पृप्लिक मतलब आ गया थी और हमारे बल जो है जो पुरुष्ट है तो उनोंने उनके साथ ज़ो है ज्यादा रेजिस्टेंस नहीं किया इसके वज़ह से थोड़ा लगने में बडो सफल हो गई और आज ज तुरंद फायर की टीम को बुलाया गया और फायर की टीम ने आग पे काबू कर लिया है और अभी कोई जान मक्ड की छती तो नहीं हुई है कुछ माल की कौपी किताब वगरा उसमें आग लगी कितने गिरफ़ता यह अग तक पहले जो अप्रण वाले प्रकरन था उसकांड में हम लोग अभी हम लोग हत्या मान के इसको अनसंदान करेंगे और इसमें जो है अभी तीनों को डिटेंड किया गया है और जो तीनों लोग के दिया है उसमें कुछ हारूप लगाया है और उनके भी जांच हम लोग कर रहे हैं हर चीज की जांच जो है कंभीरता से और गहराई से करने के पश्चाती जो है हम लोग इस निशकर्ज पर पहुंचेंगे कि क्या वज़ा थी कि उनकी जो है यह इसके दत्किया है दानापू दी गई घरवालों को तो कि यहां से वैंसे वह जाता था बच्चा तो वह विलंब के कारण पर हम लोग जो है विजाज कर रहे हैं और सारे बिंदू पर जाज कर रहे है और जो भी आगे निशकर्स निकल के आता है वह हम अनसंदान में जो हाएगा परिजन अरूप लगा सब्सक्राइब चाहिए है कि हम एप्लिकेशन जाके थाना में दिया उसके बाद भी नहीं पूलिस से पहुची थे हैं मैरा धर्ज नहीं हुआ रिसीविंग तक ठाने वाले नहीं दिया और थाना पांच बजे लोगों को सुचना दिया गया इन लोगो परिजन को और ठाना जब जैसे ही सुचना दिये गया थाना यहां पर इंडिस्टिगेट कर रही इल्नों के साथ बूरे जगा को छान्मिन किया गया हम लोग खुद मॉनिटर कर रहे थे अगरतर हो चुकी थी सारी चीज़े इसमें यह इस्यू है कि हम अपील करते हैं कि कभी भी कुछ होता है तो अगर आप जो है कानून विवस्था को अगर मदद नहीं करेंगे तो आप ही के लिए घातक होगा और हमारे लिए क्या है कि हम एविडेंस करने में हमें दिक्कत होग तो इसलिए अपील है कि किर्पया शांती से जो है प्रसासन को मदद करेंगे पुलिस को आपके लिए हमेशा खड़ी है हम लोग सुर्वात से उनको यह आश्वासन देते रहे थे रात से ही हमारा अश्वासन था कि हम लोग पूरा जो है एकदम गंभीर जो मामला है यह इस स्थांबर होता है मुख मारी मुखमार घंटों जाम रहा है बहुत सारे अस्कुली बचे संपर करें यह स्थानिय थाना को उठाना को उतते नहीं है क्यों सब्सक्राइब होता है कि अधरवाज उठाएगा और 112 का नंबर हमेशा होता है 112 का नंबर है इमर्जनसी के हालत में हमेशा 112 पे डाइल करें कई बार हो सकता है इताना का इधर उधर कुछ हो कहीं ब्यास्त हो या फिर दूसरे फोन पे ही ब्यास्त हो इसमें 112 एक मल्टी चैनल है वो उसके आप हर चीज़ फायर हो हेल्थ हो पुलिस हो कोई भी इमर्जनसी का अभी पूरे पैन इंडिया 112 ही नंबर है अब तुरंद कॉल करें उसको रिसीब किया जाएगा और उसका हमारा 15 मिनट के अंदर इवन 10 मिनट के अंदर हम लोग पहु